Hello friends, good morning. Welcome to e-tutorial of Vinayak Inter College, खजुरहट, अयोध्या। My name is Ram Sukh Maurya. I will teach you today class 7 science इकाई 2 रेशों से वस्त्र तक। इस इकाई 2 में आज हम पढ़ेंगे रेशम कीट पालन। रेशम कीट का पालन कैसे होता है? तो रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीटों के पालन का विज्ञान रेशम कीट पालन या इंग्लिश में इसको सेरीकल्चर कहते हैं। सेरीकल्चर का मतलब होता है रेशम कीट पालन कहलाता है। भारत का प्रमुख सेरीकल्चर केंद्र कर्नाटक के मैसूर तथा बेंगलुरु में है। कर्नाटक के अतिरिक्त आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर तथा असम में भी रेशम का उत्पादन होता है। उत्तराखंड में नैनीताल तथा हल्द्वानी भी रेशम कीट पालन में अग्रणी हैं। इसके अलावा इतनी जगहों पे या हमारे यहाँ भारत में रेशम जो है उत्पन्न किया जाता है। असम तथा झारखंड में कई किसानों का प्रमुख व्यवसाय रेशम कीट पालन ही है। वे पेड़ों पर रेशम कीटों को पालते हैं। नर की नर कीट की तुलना में मादा कीट आकार में बड़ी होती हैं और एक बार में सैकड़ों अंडे देती हैं। किसानों द्वारा इन अंडों को सावधानी पूर्वक कागज अथवा कपड़े की पट्टियों पर इकट्ठा करके रेशम कीट पालकों को बेचा जाता है। कीट पालकों द्वारा इन अंडों को कीट पालक गृह में उचित ताप व नमी में इस प्रकार रखा जाता है जिससे अंडों में से अधिक से अधिक लार्वा निकल आए। लार्वा के आगे के विकास के लिए बांस की बनी ट्रे पर शहतूत की कोमल ताजी पत्तियों को बिछाकर अनेकानेक संख्या में लार्वा रख दिए जाते हैं। लार्वा इन पत्तियों को दिन रात खाते रहते हैं और आकार में काफ़ी बड़े तथा मोटे हो जाते हैं। बीच बीच में ट्रे की सफाई करके नई पत्तियों को रखते जाते हैं। लगभग 25 से 30 दिनों में लार्वा पत्तियों को खाना बंद कर देते हैं और कोकून बनाने के लिए बांस के छोटे छोटे कक्षों से बाहर आने लगते हैं। इसके लिए बांस की ट्रे में छोटी रैंक या टहनियाँ रख दी जाती हैं जिससे कोकून जुड़ जाते हैं।
अब हम देखेंगे कोकून से रेशम प्राप्त करना कि कोकून से कैसे रेशम प्राप्त किया जाता है। पूर्ण कोकून बन जाने पर उन्हें इकट्ठा किया जाता है। रेशम प्राप्त करने के लिए प्यूपा से वयस्क कीट बनने से पूर्व ही कोकून को एकत्रित करके उन्हें उबलते पानी में पंचानवे अंश सेंटीग्रेड से सत्तानवे अंश सेंटीग्रेड तक लगभग 10 से 15 मिनट के लिए डाल दिया जाता है। इससे कोकून के चारों ओर लिपटे रेशों के बीच का चिपचिपा पदार्थ घुल जाता है तथा रेशम के रेशे पृथक हो जाते हैं। इस प्रकार प्राप्त रेशम अधिक लंबे तथा उच्च कोटि के होते हैं। ध्यान देने की बात यह है कि यदि प्यूपा से वयस्क कीट बन जाता है तो वह कोकून के रेशों को काटते हुए बाहर निकल आता है। ऐसे कोकून से प्राप्त रेशम की गुणवत्ता निम्न स्तर की हो जाती है। रेशम के रूप में उपयोग के लिए कोकून में से रेशे निकालने की प्रक्रिया रेशम की रीलिंग कहलाती है। तो रेशम के कोकून से रेशे निकालने की प्रक्रिया जो है वो रीलिंग कहलाती है। इस प्रक्रिया में लगभग चार से आठ कोकून के रेशों को एक साथ मिलाकर रेशम का धागा बनाया जाता है। रीलिंग विशेष मशीनों द्वारा की जाती है। रेशम के धागों की सुंदर रंगों में रंगाई की जाती है। बुनकरों द्वारा रेशम के इन्हीं रंग बिरंगे धागों से रेशमी वस्त्र बनाए जाते हैं। आगे हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you for watching this video.